Hello and welcome back to my channel. I am back again with my readings. हालांकि आज मेरा गला ख़राब है, दो दिन से मुझे फीवर भी था, <clears throat> अभी भी बोलने में मुझे तकलीफ़ है, but something is there which I want to check. So और ये जो आप मेरे हाथ में रेड कलर की चूड़ीज़ देख रहे हो, ये मुझे मिली है निधि वन से, राधा रानी के मंदिर से प्रसाद के रूप में ये चूड़ीज़ मिली हैं, इसलिए मैंने इनको पहन रखा है। और आपको दिखा के फ्लॉन्ट करने में अच्छा लग रहा है मुझे, राधा रानी की दी हुई प्रसाद रूपी चूड़ियाँ। आप भी अगर निधिवन में दर्शन करने जाओगे तो आपको भी प्रसाद मिल सकता है। ये मैं अभी भी वृंदावन जाके आई हूँ और अभी भी वृंदावन वाइब्स में ही हूँ, लेकिन हाँ वहाँ बहुत गर्मी थी और फिर ट्रेन में आते समय एसी था, सर्दी गर्मी की वजह से काफ़ी अच्छा खासा फीवर हुआ मुझे, दो दिन तक गला भी ख़राब है। लेकिन एक कुछ तो रियलिटी शिफ्ट अभी ज़रूर हुआ है, तो मुझे चेक करना है what reality shifting is taking place for us collective in near future. हमारे नियर फ्यूचर में क्या रियलिटी शिफ्ट होने वाला है, यानी क्या है जो हमारी लाइफ में कुछ सडन चेंज या ऐसा नोटिसेबल चेंज जो आपको पहले आपने इमेजिन नहीं किया हो कि ऐसा भी हो सकता है, बट वो हो रहा है या होगा, तो क्या चीज़ें हैं हम ज़रा चेक करके देखना चाहेंगे। सो, पहले यहाँ पर हम इस तरीके से चलेंगे। आपका पास्ट चेक करना पड़ेगा कि आपकी लाइफ कैसी चल रही थी टिल नाउ, और अभी मतलब पास्ट थोड़े समय पहले नियर पास्ट में कैसी चल रही थी, अभी प्रेजेंटली आपकी लाइफ में क्या चल रहा है और नियर फ्यूचर में क्या शिफ्ट आने वाला है वो हम देखेंगे। तो let's check. And the card deck which I use is this Indian Indian wisdom tarot cards. Okay, देखिए देखिए मैंने बोला ना शिफ्ट होने वाला है। We have this chariot card here, something is changing बहुत फास्ट गति से, जैसा आपने सोचा नहीं था लेकिन उतना फास्ट कुछ ना कुछ चेंज डेफिनेटली हो रहा है। एक शिफ्ट जो आपकी लाइफ में भी होने वाला है, मैंने सेंस किया है, मतलब हमारी सबकी लाइफ में होने वाला है, वो मैंने सेंस किया और इसलिए मैंने कैमरा ऑन किया। हालांकि मेरी तबीयत बिल्कुल ख़राब थी, आवाज़ भी बिल्कुल आप देख रहे होगे कि नमनेस है वॉइस में, but I have to check this what is there for us in near future for my collective. तो आपका रीसेंट पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर एनर्जीज देखेंगे। अगर पास्ट और प्रेजेंट मिलता है तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये चेंज आपकी लाइफ में होने वाला है। ओके, टावर कार्ड देखा है मैंने अभी अभी। Definitely there is a big sudden change, divine intervention होने वाला है। कुछ ऐसी चीज़ जो आप रोक के रखना चाह रहे थे, पकड़ के रखना चाह रहे थे, नहीं चाहते थे कि हो, लेकिन फिर भी वो आपके ना चाहते हुए भी वो चीज़ आपकी लाइफ में हो रही है। ऊप्स, ओह, ये कार्ड भी इन दिनों में रिसेंट रीडिंग से बहुत सारा आ रहा है। आपका रिसेंट पास्ट में आया है page of wands card, Dhruv card आया है। अभी मेरी लेटेस्ट रीडिंग में ही ये कार्ड आया था, अभी लास्ट रीडिंग में। और दो कार्ड्स आए हैं। वी हैव महर्षि वाल्मीकि और उसके साथ मोहिनी। अरे बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन है ये। <laughs> ओ ये देखो, मैंने बोला था ना मुझे टावर कार्ड नज़र आया, ये रहा टावर कार्ड। ओ ओ, और फ्यूचर में क्या है? लेट्स चेक फ्यूचर में क्या है। This is a very very interesting combination. ये क्या हो रहा है यहाँ पे? जय जय राधा रमन हरि बोल, जय जय राधा रमन हरि बोल, जय जय Radha. One card please for near future, for the reality shift, near future और the reality shift. One card please. Oh, Page of Pentacles and Page of Swords. Very, very many pages are here. Page, page, oh page. चार में से तीन पेजेस हमारे पास में। बॉटम चेक करते हैं। ओ किंग ऑफ पेंटिकल्स, ओके, और ओ we have page of cups. ओ सारे पेजेस बाहर आ चुके हैं। वाओ, ये तो कुछ इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन है। मुझे नहीं लगता कि मेरी आज तक, आज दिन तक की किसी भी रीडिंग में ऐसा हुआ है कि सारे पेज कार्ड एक साथ बाहर आए हैं। ओ my God, this is something interesting, this is something really interesting. तो आपके near past, near past energy को चेक करते हैं। देखो ये कार्ड अगर अगर आपने पुरानी रीडिंग नहीं देखी मेरी लास्ट वाली तो देखना, उसमें भी ये कार्ड आया है। आ, वो आपसे क्यों मिले, ये रीडिंग में भी ये कार्ड आया है। तो आपके नियर रिसेंट पास्ट में क्या हुआ है? नियर पास्ट में शरद पूर्णिमा गई है, जो कि एक फैक्ट बात है, सच बात है। नियर पास्ट में आप बहुत ही कंसंट्रेशन के साथ अपना जो भी वर्क करते होंगे, मे बी आप एक स्कॉलर होंगे या व्हाटएवर, जो भी आप, आ, अगर आपका कोई पेपर वर्क है, रीडिंग वर्क है, राइटिंग वर्क है, तो वो आप काफ़ी सिंसियरली कर रहे थे। यू हैड अ फ्यूचर, आपका एक फ्यूचर ड्रीम था कि मुझे आगे जाके ये बनना है। पता है क्या बनना है आपको? ये बनना है।
आ, आपका ये ड्रीम है कि आपको अभी प्रेजेंट में ये ड्रीम है कि आपको एक बहुत बड़ा, देख रहे हैं आप कैसे एक यंग संन्यासी है और ये एक ओल्ड संन्यासी है, एक ओल्ड मंक। आपको रिलीजन के फील्ड में कुछ करना है, या तो ये देखिए इस पे नीचे लिखा है द पोप रिलीजन ट्रेडिशन, कुछ ऐसी चीज़ जो ट्रेडिशनली आपके यहाँ फॉलो की जाती है या आपके धर्म में फॉलो की जाती है, उसको बहुत अच्छी तरह से जानना, सीखना, समझना, ठीक है, ये आप चाह रहे थे। मे बी आप अपने नियर पास्ट में आपके अंदर इस बात को लेकर काफ़ी उत्साह था और आपको काफ़ी इससे रिलेटेड अप्रोचेस भी मिल रही थी, आपको इससे रिलेटेड कुछ कनेक्शंस भी मिल रहे थे, आपके इस, इस दिशा में आपके कम्युनिकेशंस भी हो रहे थे कि okay this is my path, मुझे इस पाथ पे आगे बढ़ना है। <laughs> ठीक है, वेरी इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन। ये देखिए, सी आ, ऐसा लग रहा है जैसे कि आप किसी पाथ पर जाते हुए अचानक से डेविएट हो गए हैं, अपने पाथ से डेविएट हो जाने वाले हैं। सडन चेंज आपके अंदर आया है कुछ तो। सी, इसके आगे क्या आना चाहिए था? द हाई प्रीस्ट कार्ड है, ये हाई प्रीस्ट कार्ड है, मतलब कि संन्यासी या फिर उसी तरह का कुछ बहुत ही highly religious person, highly knowledgeable person. और ये आगे है पूरे ही मनमोहन, यानी कि समथिंग वेरी डिफरेंट। हाँ, आप बिल्कुल किसी डिफरेंट पाथ पर चल पड़े हो ऐसा लग रहा है। और देखते हैं, negotiations, messages, urgent emails. So यहाँ पर बहुत सारी बातें लिखी हुई हैं। देखो आप ना पूरी तरीके से डूबे हुए थे अपने मे बी आपकी पढ़ाई में या आपके जॉब में या करियर में या तो फिर साधना में। ओके, साधना, साधना का भी कार्ड है ये। हम्म, ये आपका रीसेंट पास दिख रहा है मुझे। आप अपने फ्रेंड्स के साथ खुश थे या फिर आप अपने सोलो, अपने सॉलिट्यूड में, अकेलेपन में आप काफ़ी खुश दिख रहे थे। आप नई नई डिस्कवरीज कर रहे थे, आप अपने लाइफ के डिफरेंट आयाम ढूंढ रहे थे कि अभी और क्या हो सकता है, वॉट एवर। ओके, तो सब कुछ बढ़िया ही दिख रहा है मैं आपके रिसेंट पास्ट में तो। और ये आपका प्रेजेंट है। प्रेजेंट में आप कुछ हाईली एम्बिशियस कुछ करना चाहते हो, जैसा मैंने बताया, रिलीजियस या प्रीस्ट बनना चाहते हो, या फिर आप कोई बहुत बड़े पंडित बनना चाहते हो, मैरिज, मैरिजेस करवाने वाले, या फिर वो नहीं होता एस्ट्रो टॉक टाइप समथिंग, या फिर एस्ट्रोलॉजर, बहुत बड़े एस्ट्रोलॉजर बनने की तैयारी करें, हायर एजुकेशन में जाने की तैयारी कर रहे हो अभी आप। आपको सोसाइटी में बड़ा नाम, बिग नेम, बिग फेम चाहिए आपको।
स्पिरिचुअल विजडम आप अभी अभी भी मतलब इवन अभी भी आप गेन करने की कोशिश कर रहे हो, या लेक्चरर बनने की आप तैयारी कर रहे हो, या फिर किसी तरह का मे बी टैरो कार्ड रीडिंग सीख रहे हो, मे बी Astrology सीख रहे हो, फिलोसॉफी की पढ़ाई कर रहे हो, काउंसलिंग की पढ़ाई कर रहे हो, या फिर और किसी तरीके से अपने बिजनेस को एक्सपांड करने की कोशिश कर रहे हो। ओके, लेकिन सडन चेंज जो मैंने आपको बोला ना, there is someone in your life जिसने आपको मोहिनी गार्ड है, जिसने जिसकी प्रेजेंस आपकी लाइफ में एक एंजल की तरह आप, आपकी लाइफ में सडन अपीयरेंस, जैसे मोहिनी अवतार हुआ था ना सडन, आपको पता है मोहिनी अवतार कैसे हुआ था? जैसे देवता और दानव युद्ध कर रहे थे, फिर अमृत कलश के लिए झगड़ने लगे और फिर अचानक से मोहिनी अवतार आता है और सारा कुछ खेल ही पलट जाता है। It's like that. तो somebody has entered, maybe somebody और मे बी समथिंग, ओके, ज़रूरी नहीं कि कोई इंसान ही हो, कुछ घटना भी हो सकती है, कोई इवेंट भी हो सकता है, या कोई कुछ भी हो सकता है। ये सडन अपीयरेंस हुआ आपकी लाइफ में किसी एक ऐसी चीज़ का जिस जिसके कारण आप अचानक से आप बहुत ज़्यादा बहुत सोच समझ के बोलना पड़ेगा मुझे, क्योंकि बहुत ही स्ट्रेंज कार्ड कॉम्बिनेशन है। देखो ये सबके लिए नहीं हो सकता, कुछ एक के लिए ही होगा। जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ है मैं यहाँ पे बता देती हूँ। मोस्ट पॉसिबली आप शायद कहीं पढ़ने गए या कहीं हायर एजुकेशन के लिए गए या कहीं गए और वहाँ पर आपको कोई पर्सन मिला जिसकी एनर्जी बहुत हीलिंग एनर्जी थी, जिसकी प्रेजेंस एक बहुत ही एंजेलिक प्रेजेंस थी। ओ ओके, एंजेलिक गाइडेंस, ओके, या तो इस पर्सन ने आपको ओके ओके और इस पर्सन ने आपको कुछ ऐसी गाइडेंस दी है जिसकी वजह से आप बहुत मोटिवेट हुए हो। ओके, आप ऑलरेडी इसी पाथ पर जाना चाहते थे, इसी पाथ पर आगे बढ़ना चाहते थे, बट कोई एक एंजेलिक पर्सन जो अचानक से आपकी लाइफ में अपीयर हुआ, जिसके लिए आपको पता नहीं था कि वो आपको क्या बोलने वाला है, क्या कहने वाला है, बट उसने आपको कुछ गाइडेंस दिया है, उसने आपको बहुत सारा हीलिंग प्रोवाइड किया है, उसने आपकी लाइफ में बहुत सारा बैलेंस लाया है। Wow, this is a good, बहुत अच्छा इन्फ्लुएंस इस पर्सन का आपकी लाइफ में अभी प्रेजेंट में एक बहुत अच्छा इन्फ्लुएंस बन रहा है। और इस पर्सन ने आपको कॉन्फिडेंस गेन करने में मदद की है, आपके रीअलाइनमेंट में मदद की है। ओके, और आई डू थिंक कि आप कहीं ना कहीं इस पर्सन के प्रति अट्रैक्टेड हो। You are feeling this strong pull, strong attraction towards this person. Blending two opposite forces, ये आपकी मतलब जैसा कि दिख ही रहा है, आपको भी दिख रहा होगा, ये बिल्कुल दो अपोजिट एनर्जी हैं, एक बिल्कुल ही एंजेलिक और एक बिल्कुल ही रिलीजियस पर्सनैलिटी है, लेकिन जैसे कि दो अपोजिट्स अट्रैक्ट, उस तरीके से ये एक दो अपोजिट पोल्स बिल्कुल without any resistance easily and swiftly, जैसे मोहिनी घुस गई थी बिना किसी रेजिस्टेंस के, सभी ने उनको स्वीकार किया, ऐसे विदाउट एनी रेजिस्टेंस ये पर्सन के साथ आपका कुछ ना कुछ बॉन्ड बना है। Well this is a very angelic connection. जो भी कनेक्शन बना है बहुत ही सुंदर कनेक्शन है, वेरी प्योर, वेरी एंजेलिक। ये पर्सन आपकी spiritual journey में किस तरह से हेल्प करने के लिए आया है, या फिर इस पर्सन के साथ आपकी एक नई spiritual journey स्टार्ट हुई है। हम्म। ये जिस तरह का बॉन्ड है ना, ये विश्वामित्र मेनका वाला बॉन्ड, एक ऐसा एक कार्ड भी है मेरे उस एक दूसरे डेक में, शायद इसी डेक में एक कार्ड है विश्वामित्र और मेनका, ये भी उसी तरह का कनेक्शन है। स्ट्रॉन्ग TwinFlame एनर्जी है इसके अंदर, या स्ट्रॉन्ग सोलमेट एनर्जी है इसके अंदर। मे बी आप इस पर्सन को या आप ऐसे किसी पर्सन को आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाह रहे थे और अचानक से आपकी लाइफ में जैसे टपक पड़ा हो ऐसा लगता है। आपने सिर्फ सोचा था या आपने सिर्फ ऐसी कल्पना की थी कि ऐसा कोई पर्सन मेरी लाइफ में हो, लेकिन वो आपकी लाइफ में प्रेजेंस इस समय बना चुका है, ऐसा मुझे आपके लिए लगता है। Okay, so what is the sudden shift in your reality? Okay, page of pentacle, new job. अब आप, मुझे लगता है कि इस पर्सन की प्रेजेंस की वजह से या फिर इस पर्सन के इन्फ्लुएंस की वजह से अपने, अपने, अ, जो भी आपका, जो आपने सोचा था ना, जिस पे आप पहले काफ़ी धीरे-धीरे, मतलब ठीक है आपके दिमाग में था लेकिन आप, अ, उस पर कोई स्ट्रॉन्ग एक्शन नहीं ले रहे थे, लेकिन अभी आप उस चीज़ पर बिल्कुल स्ट्रांगली एक्शन लेने वाले हो। स्ट्रांगली आप उस चीज़ को, मतलब अपने लक्ष्य को बिल्कुल फोकस में रख के आप काम करना शुरू करने वाले हो। ये मुझे ये चीज़ चाहिए, चाहिए और चाहिए, किसी भी हालत में चाहिए, एनी हाउ मुझे ये चीज़ चाहिए। जैसा कि मैंने बताया कि ये पर्सन, अ, पर्सन आपकी लाइफ में एक अनएक्सपेक्टेड और प्लीजेंट सरप्राइज की तरह है। जैसे कि ये रामदूत कार्ड है ना, आप जैसे सीता जी की लाइफ में रा-, इनका आना, लाइक हनुमान जी का आना was a very pleasant and unexpected surprise, कि जहाँ पर वो, आपको पता है ना, अशोक वाटिका में बैठ के अग्नि मांग रहे थे कि अब मुझे मरना है, and at the same Hanuman ji वहाँ पे आते हैं और स्टोरी में सडन चेंज आता है, है ना, एकदम से प्लॉट चेंज होता है स्टोरी का, और जो रावण का पलड़ा भारी है वो अचानक से उसकी लंका जल जाती है। तो उस तरह का ही कुछ चेंज आपकी लाइफ में होने वाला इस पर्सन की वजह से, इस लव, ये आपके अंदर जो ये लव, अ, जनरेट हुआ है उसकी वजह से, not because of this person but because of the, okay person भी हो सकता है इसमें, लेकिन आपका इनके प्रति जो प्रेम डेवलप हुआ है वो, वो प्रेम आपको एक, अ, गाइडिंग लाइट की तरह काम करेगा, आपको आगे बढ़ाने में वो गाइडिंग लाइट की तरह काम करेगा। एंड, uh, जैसा कि मैंने कहा कि ये पर्सन आपकी लाइफ में अनएक्सपेक्टेड और प्लीजेंट सरप्राइज़ की तरह बने रहेंगे। गुड न्यूज़ आपको मिलती रहेंगी आने वाले समय में, गुड न्यूज़ आपको मिलती रहेंगी, कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलती रहेंगी, ग्रोथ के लिए अपॉर्चुनिटीज़। तो ये रियलिटी शिफ्ट मुझे आपकी लाइफ में नज़र आ रहा है अभी अभी ये रियलिटी शिफ्ट आपकी लाइफ में होने वाला है। ओके, चलिए, thank you very much for watching. और करती हूँ रीडिंग में, कुछ अधूरा अधूरा सा लग रहा है मुझे इसमें, लेकिन मेरी नाक बह रही है और मैं इस रीडिंग को भी और कंटिन्यू नहीं कर सकती। Thank you very much.